हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मैं लेके आई हूँ कुछ ऐसे यूनिक से टिप्स एंड ट्रिक्स जिसे देखने के बाद आपके किचन और घर के एक मुश्किल काम आसान हो जाएँगे। साथ ही साथ कपड़े धोने की कुछ ऐसी अनोखी tips है जिससे ना तो हमें कोई वॉशिंग मशीन का यूज़ करना पड़ेगा, ना ही सर्फ, ना ही पानी। तो वीडियो ध्यान से देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। पहला टिप्स मेरा देखिए, एल्युमिनियम फॉइल के जो रोल होते हैं उसी को लेके होगी। और ये जो रोल होते हैं इसका मैं आपको बहुत ही अच्छा एक आइडिया बताने वाली हूँ। तो क्या करना है, देखिए जब ये रोल खाली हो जाए तो आपको देखिए एक डोरी ले लेना है जो मजबूत हो, तो वो मैंने ले ली है। और इसके अंदर देखिए मैं इस तरह से डाल के और ऊपर की साइड में हम लगा देंगे एक गांठ। और गांठ लगाने के बाद देखिए हमें इसको घुमा के रोल के अंदर गांठ को कर लेना है ताकि क्या है ये गांठ दिखे ना। तो इस तरह से हमें इसको घुमाने के बाद देखिए यूज़ कहाँ पर करना है, तो चलिए हम आपको ये भी बता देते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने इसको तैयार कर लिया है और अब हम क्या करेंगे, एक लेंगे क्लॉथ पिन जो सभी के घरों में मिल जाती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने क्लॉथ पिन ले ली है और बड़ा सा मैंने डबल टेप लगाया है इसमें। और यहाँ पे देखिए मैं इसको लगा रही हूँ रूम में, तो आप चाहे जैसे इसको लगा सकते हो जहाँ पर भी आपको ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैंने देखिए जो भी बच्चों की टाइल्स बेल्ट थी वो सारी इसमें लगा दी है। और देखिए आप देख रहे हो कितना ये सुंदर इसका लुक आया है, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं दिखने वाला है। और जैसे हमने मार्केट से ये अभी ख़रीदा है तो नहीं लग रहा है कि हमने ये घर पे बनाया है। अगर आपको भी ये पसंद आए आप ज़रूर इसे ट्राई करें। और चलिए एक मैं आपको और भी आइडिया बता देती हूँ, क्योंकि जो भी हमारे दुपट्टे होते हैं बिखरे पड़े होते हैं, तो आप देखिए दुपट्टे को भी इस तरह से हैंग कर सकते हो। अगर आपको कबाड़ से जुगाड़ बनाना का आइडिया पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला टिप। यहाँ पे देखिए मैंने जो बचे हुए आलू थे उबले हुए वो रखे थे और अब मैं बच्चों के लिए ऐसा नाश्ता बना रही हूँ जो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। क्या करना है कि देखिए मैंने जो आलू उबले हुए थे वो डाल दिए हैं और इसमें बारीक प्याज, बारीक टमाटर और हरी मिर्ची डाल दिया है और पान मेथी भी मैंने इसमें डाला है। और जितना भी हमें तीखा चाहिए उसके हिसाब से हमें लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा मैंने जीरा भी डाला है। तो अब हमें क्या करना है कि लेना है गेहूँ का आटा और जितना भी इसमें जैसे कवर होए उतना ही हमें ये आटा लेना है गेहूँ का। तो चलिए मैं इसको अच्छे से मल लेती हूँ और फिर हमें इसको अच्छा सा डो बना लेना है इसका। तो देखिए आटा हमारा गूंद के तैयार है। तो अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना के और इस तरह के थेपले बना लेंगे। तो अब मैं देखिए बना चुकी हूँ, यहाँ पे मैं इसको सेकने वाली हूँ। तो देखिए हमें गर्मी है इसलिए हम तेल का यूज़ नहीं करेंगे, देसी घी का यूज़ करेंगे, क्योंकि तेल अगर हम खाएंगे तो गर्मी में जो दिक्कत होती है वो दिक्कत होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो देखिए आप ये भी एक छोटी सी tips थी। तो मैंने यहाँ पे पराठे बना लिए हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट और अच्छी बनती है, स्वाद भी बहुत अच्छा आता है इसका। और दही के साथ आप खाइएगा, बहुत ज़्यादा पसंद भी आने वाला है। तो मैंने एक tips के ज़रिए आपको बची हुई जो सब्जी होती है या फिर कोई भी बचे हुए जो सामान होते हैं उसका हम यूज़ करके इस तरह से अपने बच्चे के लिए नाश्ता बना सकते हैं। अगर आपको ये आइडिया पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई करें। अगला टिप भी मेरा किचन से ही रिलेटेड होगा। क्या होता है कि इमली अगर हम दाल में डालते हैं तो दाल का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि अगर हम इसकी जगह खटाई के लिए नींबू डालते हैं तो उतना स्वाद नहीं बनता है। लेकिन हम जब भी इमली को भिगोए तो आपको क्या करना है कि थोड़ा सा गुनगुना पानी कर लेना है, उसमें आप इमली को भिगोएगा, बहुत ही जल्दी भीग जाती है और इमली का जो जूस होता है वो छोड़ देता है। तो फिर आप चाहे इसको दाल में डाल सकते हो या फिर राजमा बनाए उसमें भी डाल सकते हो। बहुत ही यूनिक सी tips है, छोटी सी है लेकिन बहुत ही काम की है। अगला टिप मेरा बहुत ही यूज़फुल है कपड़ों को लेकर। क्या होता है कि सभी कपड़े हम धोते हैं, लेकिन क्या होता है कोई कोई कपड़े हमारे ऐसे होते हैं जैसे हैवी कपड़े, पार्टी वेयर जो कपड़े होते हैं, कॉट पेंट होते हैं, साड़ियाँ होती है हमारी हेवी, उनको हम नहीं धुल सकते। और अगर हम बाज़ार से जैसे धोबी से धुलाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा हमारे पैसे भी वेस्ट होते हैं। तो आज मैं आपको एक छोटी सी tips देना चाहूँगी, उसके ज़रिए आप चाहे जितने कपड़े को साफ़ कर सकते हो, ना तो आपको कोई आयरन की ज़रूरत होगी, ना ही आपको कोई कपड़े धोने की ज़रूरत होगी। तो क्या करना है, हमें लेना है एक छन्नी और उसमें डालना है मीठा सोडा। तो मीठे सोडे से देखिए आपने देखी होंगी क्लीनिंग बहुत अच्छे से होती है। तो आप देखिए कपड़ों पे भी ये काम कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए मैंने छिलने में मीठा सोडा डाल दिया है और जहाँ पर ज़्यादा बदबू होती है वहाँ पे आप ये थोड़ा थोड़ा डाल दीजिए। तो देखिए ऊपर की साइड में हमारे कपड़े गंदे होते हैं, बदबू भी आने लगती है पसीने की वजह से। तो आप ये ट्रिक का ज़रूर से ट्राई करिएगा, आपके कपड़े बहुत ही ज़्यादा साफ़ सुथरे होंगे। और क्या करना है, यहाँ पे हमारा काम ख़त्म नहीं होता है, एक हमें ले लेना है सॉक्स। आप चाहे तो कॉटन वाला जो रुमाल होता है वो भी आप ले सकते हो। यहाँ पे मैंने ले लिया है, जुराब लिया है और हाथ में अच्छे से इसको लगा लिया है। अब हमें क्या करना है, देखिए जो भी हमने ये सोडा डाला है उसको हम अच्छे से इस तरह से इसके ऊपर साफ़ करेंगे। इससे क्या होता है कि ये साफ़ भी होता रहेगा और जो भी बदबू होगी वो निकलती जाएगी। तो ये मेरा आजमाया हुआ ट्रिक है। और जो हमारे हेवी कपड़े होते हैं जिनको हमें बार बार में नहीं धोना पड़ता है या फिर हम धोबी घाट से नहीं धुला सकते, वो वाले कपड़े मैं इस तरह से ही ट्राई करती हूँ और बिल्कुल भी बदबू नहीं आती है और अच्छे से उसकी क्लीनिंग भी हो जाती है। तो आप ज़रूर ट्राई करिए, चाहे अपने हस्बैंड के कपड़े हो या बच्चों के, या आप अपनी साड़ी या ब्लाउज़ कुछ भी ले सकते हो इसकी जगह पे। और ये वाला जो ट्रिक है आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। ये वाला जो tips है मैंने एक वीडियो में पहले भी शेयर किया था, वो भी आपने काफ़ी पसंद किया था, लेकिन क्या है कोई उसे नहीं देख पाए, इसीलिए मैं दूसरे वीडियो में भी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला टिप। तो यहाँ पे मैंने इस तरह का बॉक्स लिया है, आप चाहे इसे कबाड़ से जुगाड़ भी कह सकते हो, क्योंकि मैंने ये कबाड़ से ही उठाया हुआ सामान लिया है और पड़ा था, सोचा मैं इसका कैसे रीयूज़ करूँ तो आपके साथ भी शेयर कर लूँ। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं डिस्पोजल ग्लास, जो चाय हम पीते हैं वही वाले ग्लास लिए हैं। और मैंने इसमें देखिए ये रख दिए हैं और इस तरह का मैंने जो ऊपर वाला जो पार्ट कट किया था वही मैंने वापस से ले लिया है और इसको देखिए इसके बराबर में हम कट कर लेंगे। कट होने के बाद जो भी हमारे और ग्लास रखे हैं हमने, वो भी हम इसके अंदर सेट कर लेंगे। तो हमारे देखिए घर में ऐसे बहुत से छोटे मोटे सामान होते हैं जो बिखरे पड़े होते हैं और हमें मिलते नहीं है आसानी से। तो इसीलिए मैं देखिए ये एक अच्छा सा जुगाड़ बना रही हूँ। तो किस लिए बना रही हूँ वो आपको आगे पता चल ही जाएगा। तो देखिए आप देख पा रहे हो मेरे पास ये जो रील वाले बॉक्स पड़े हैं, आप देख रहे हो कितने बिखरे बिखरे पड़े हैं और बिल्कुल भी इसमें सामान नहीं मिलता है। जो सुइयाँ होती हैं, बटन होते हैं और ये जो रील वाले होते हैं ये बिल्कुल भी मुझे नहीं मिल रही थी। तो फिर मैंने सोचा इस तरह से हम एक बॉक्स बना लें और देखिए इस तरह से मैंने डाल के रखा है और एक छोटा सा ऑर्गेनाइज़र और भी बनाया है जो खाली पेन पड़ा था उसमें मैंने देखिए जो बड़ी छोटी सुइयाँ होती हैं वो मैंने इसके डाल के रख दी है। और आप देख पा रहे हो कि जो भी छोटे मोटे सामान होते हैं इसको अलग अलग मैंने कर दिया है। और फ्रेंड्स छोटे छोटे सामान ढूँढने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, सुइयाँ हो या कुछ भी इस तरह के सामान। तो यहाँ पे मैंने देखिए अलग अलग बॉक्स बनाए हैं ताकि जो भी छोटे मोटे सामान हो वो हम इसमें रख पाएँ। तो जो भी हमारे हुक होते हैं, ब्लाउज वाले बटन होते हैं, वो मैंने सारे अलग अलग रख दिए हैं। अब हमें देखिए ढूँढने में भी आसानी होगी और हमारे सामान क्या है बिखरे नहीं रहेंगे। तो अगर आपको ये कबाड़ से जुगाड़ पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई करें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ ज़रूर से शेयर कर दें ताकि क्या है कि ये एक छोटा सा आइडिया उनको भी पसंद आए और वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला टिप। अगला टिप मेरा बहुत ही यूज़फुल है सभी महिलाओं के लिए। तो क्या होता है कि गर्मियाँ आ चुकी है और गर्मियों के दिनों में हमें काम करना इतना मुश्किल होता है, लेकिन सबसे मुश्किल होता है हमारा दही जमाना। तो देखिए आज मैं एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगी जिसके ज़रिए आप बहुत ही अच्छा सा और कतली सा दही जमा सकते हो। क्या करना है, चम्मच में आप चाहे दही ले लीजिए या फिर छाछ होती है वो आप ले लीजिए। लेने के बाद कई लेडीज़ क्या करती है कि बीच में ही डाल के इसको बंद करके रख देती है। तो देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है आपको। देखिए इस तरह से कॉर्नर पे हल्का हल्का करके दही को डालना है। फिर हमें चम्मच से इसको मिक्स कर देना है ताकि क्या है जो भी हमने डाला है वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। और इसको हमें ज़्यादा गर्म जगह पे नहीं रखना है, क्योंकि अगर आप रखोगे गर्म जगह पे वो उटक जाएगा और ये दही अच्छे से नहीं जमेगा। तो यहाँ पे मैंने हल्का सा ढक्कन लगा के और खुला छोड़ना है थोड़ा सा। छोड़ने के बाद इसको जहाँ पर ज़्यादा ठंड भी नहीं है और गर्म भी नहीं है उस जगह पे आप रख दीजिए। दही आपका कैसा जमेगा वो आपको दूसरे दिन पता चल ही जाएगा। तो चलिए आज मैं इसको रख के आपको फिर बताऊंगी कि कैसा दही जमने वाला है। तो चलिए हम रात भर इसको छोड़ देते हैं, फिर सुबह के बाद में हमारा दही देखिए कुछ इस तरह का जमेगा। तो चलिए सुबह होने के बाद हम आपको ये दिखाई देते हैं। देखिए आप देख पा रहे हो कितना अच्छे से ये जमा हुआ है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं हो रहा है कि ये फटा हुआ है कहीं से भी। तो यहाँ पे मैंने देखिए चम्मच को डाला और आप देख पा रहे हो कितना अच्छा सा ये दही जमा है। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो बाय, टेक केयर।